नमस्कार दोस्तों, मैं sonu और आप देख रहे हैं technical sonu tech channel. दोस्तों आज का video ड्रेनेज पाइपलाइन और सीवर पाइपलाइन की Fitting पे है। इस video में मैं आपको प्रॉपर तरीके से ड्रेनेज पाइपलाइन और सीवर पाइपलाइन को फिट करना सिखाऊंगा। प्रॉपर तरीके से पाइप Fitting को कैसे करेंगे, इसमें पाइप को कैसे फोल्ड किया जाता है, कंप्लीट जानकारी की आप लोग video को लास्ट तक देखिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि मेरी आगे आने वाली सभी नई video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। तो दोस्तों अब चलिए मैं आपको सिखाता हूं कि ड्रेनेज पाइपलाइन और सीवर पाइपलाइन को कैसे फिट करेंगे। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे लेटरिन वाला ये टैंक दिखाई दे रहा है। जो भी कचरा होगा वो यहाँ पे आएगा। उसके बाद ये देखिए, ये छोटा वाला जो टैंक है ये ओवरफ्लो वाला है, यहाँ से ये नाली में चला जाएगा। ये सबसे लास्ट वाला पॉइंट है, यहाँ से मैं आपको एक्सप्लेन करते हुए Bathroom तक लेके जाऊँगा। यहाँ पे देखिए ये चार इंच का पाइप है, अभी यहाँ से ये कनेक्ट होके इधर आएगा, एक फोर्टी फाइव लगेगा। यहाँ पे देखिए दो पाइप दिख रहा है, ये राइट साइड वाला दोस्तों ये वाटर सप्लाई वाला पाइप है, यानी कि जो भी पानी गिरेगा Bathroom में उसको ड्रेन करने के लिए तो आगे जाएगा ये। उसके बाद देखिए ये लेफ्ट साइड जो दिख रहा है ये Toilet वाला पाइपलाइन है, यही पाइप आएगा आगे, यहाँ पे कनेक्ट होके टैंक तक जाएगा। अब ये जो दोनों पाइप है दोस्तों आगे तक जा रहा है ये Bathroom में सीधा। चलिए ये मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखिए वहाँ से दोनों पाइपलाइन इस तरह से आगे आ रहा है, ये सीधा आगे तक जाएगा। ये देखिए यहाँ पे लिया मैं, यहाँ पे दो टी दिया हूँ, ये चेम्बर का काम करेगा। यहाँ पे ईंट का दीवार बना के चेम्बर नहीं बनाया गया है, यहाँ पे इस तरह से टी लगा के मैं इसको खड़ा कर दिया। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों पिट कवर आ जाएगा, ठीक है। और कभी ब्लॉकेज आता है तो यहाँ से चेक करेंगे ब्लॉकेज है कि नहीं है, या फिर प्रेशर दे के पाइपलाइन को साफ भी करेंगे। तो इस तरह से यहाँ पे दिया हूँ मैं चेम्बर के लिए। अब ये पाइपलाइन सीधा आगे जा रहा है, देखिए दोनों जो पाइपलाइन है दोस्तों वो चार इंच का ही है, ताकि जो है पानी ड्रेन होने में कोई दिक्कत ना हो और इसमें कचरा भी नहीं फंसता है, पाइपलाइन मोटा है। अब ये इस तरह से आगे जा रहा है। अब देखिए यहाँ पे दोस्तों ये वाला जो आप एरिया देख रहे हैं, दोनों पाइपलाइन देखिए उधर से आया है, ये किचन का एरिया है। किचन में दोस्तों देखिए सिंक यहाँ पे है, ये देखिए सिंक का पॉइंट यहाँ पे है, ये प्लेटफॉर्म है। अब देखिए प्लेटफॉर्म के नीचे से वहाँ से पाइप आ रहा है। देखिए वो जो दीवार के साइड में है दोस्तों वो Toilet वाला पाइपलाइन है, यानी कि लैट्रिन वाला पाइपलाइन है। उसके बाद यहाँ पे ये जो दिख रहा है ये ड्रेनेज पाइपलाइन है। अब देखिए यहाँ पे दोस्तों किचन का पानी जो है, सिंक वाला जो पानी है वो यहाँ पे इस तरह से लेना था मुझे ड्रेन करने के लिए। तो देखिए यहाँ पे टी ना लगा के यहाँ पे वाई ब्रांच का यूज किया गया है, ताकि जो वाई ब्रांच लगाने से बेनिफिट ये होगा, देखिए इधर से पानी आएगा, यहाँ से ये सीधा स्लिप करेगा, ठीक है। और अगर यहाँ पे टी लगाते तो यहाँ से पहले पानी सीधा आता, वो बैक भी मारता है, इधर भी आता और कचरा फंसने का भी चांस होता है। तो यहाँ पे देखिए वाई टी का इस्तेमाल किया गया है, पानी जो है यहाँ से आएगा, इधर स्लिप करके वो सीधा आगे जाएगा, तो इसलिए यहाँ पे वाई टी यूज किया गया है। अब देखिए यहाँ पे इस तरह से आगे आ रहा है, इसको रिड्यूस किया गया है, चार से तीन इंच बनाया गया है। ये देखिए यहाँ पे एक सॉकेट दिया चार बाई तीन का। अब देखिए इस तरह से आगे आया।
आगे आया। अब देखिए इसको मैं यहाँ पे किस तरह कनेक्ट किया। यहाँ पे देखिए एक वाई टी यहाँ भी यूज किया गया है, उसके बाद एक वाई टी यहाँ भी यूज किया गया है। यहाँ पे एक वाई टी इस एंगल में लगा के ये देखिए यहाँ पे चार बाई तीन का यहाँ पे नहानी ट्रैप दिया गया है, सिंक वाला जो पानी है उसको ड्रेन करने के लिए। उसके बाद आप देखिए यहाँ पे इस तरह से एक सॉकेट दिया, छोटा सा टुकड़ा दिया। अब यहाँ पे एक वाई दिया, वाई में एक 45 लगा के ये मैं आगे भेजा हूँ। ये वाला जो है दोस्तों ये आगे जा रहा है, अभी वो भी मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अब देखिए जो नीचे वाला वाई है इसमें एक पाइप लगा के आगे दे दिया, क्योंकि आगे वॉश बेसिन का पॉइंट है। हाथ धोने के बाद जो भी पानी गिरेगा उसको ड्रेन करने के लिए बाहर मैं दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे दोस्तों दे दिया हूँ वॉश बेसिन का पॉइंट, पानी जो भी गिरेगा वहाँ से ड्रेन हो जाएगा। ऊपर देखिए सी PVC pipe का भी पॉइंट दिया हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे एंड कैप लगा हुआ है। इसका जो हाइट है दोस्तों फ्लोर से 24 इंच पे रखेंगे। आप देखिए यहाँ पे इस तरह से पाइप Fitting हुआ है। ये वाला जो पाइप है दोस्तों तीन इंच वाला, ये जा रहा है आगे वाले रूम में। देखिए इस तरह से यहाँ पे हुआ है। अब किचन का जो भी पानी होगा सिंक का, देखिए इस तरह से ड्रेन होके आगे चला जाएगा। अब दोनों पाइपलाइन दोस्तों, ये Toilet वाला और ड्रेनेज वाला दोनों आगे जा रहा है। आगे चलिए मैं दिखा रहा हूँ। अब देखिए सबसे पहले दोस्तों जो मैं दिखाया था तीन इंच वाला किचन वाले से, देखिए यहाँ पे दे दिया मैं चार बाई तीन का ट्रैप। यहाँ पे ये ऑप्शनल है, क्लाइंट का डिमांड था कि यहाँ पे फर्श वगैरह धोने के लिए तो पानी यहाँ से ड्रेन हो जाएगा। उसके बाद देखिए पाइपलाइन अब यहाँ पे इस तरह से आ रहा है। यहाँ भी दोस्तों चेम्बर का डिमांड था तो यहाँ भी मैं टी लगा के इस तरह से इसको बना दिया। ऊपर यहाँ पे फनल आ जाएगा, चेम्बर का फनल, वो चेम्बर का काम करेगा। ब्लॉकेज होता है तो प्रेशर देखिए यहीं से साफ कर लेंगे, ईंट की दीवार बनाने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए इस तरह से ये आगे आ रहा है और देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको रिड्यूस कर दिया गया है। जो ड्रेनेज पाइपलाइन है इसको रिड्यूस कर दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों पानी ज़्यादा पानी नहीं आ रहा है पीछे से, इसलिए यहाँ पे तीन इंच डाला गया है। उसके बाद यहाँ से दोस्तों पानी का जो रिक्वायरमेंट है ड्रेनेज करने के लिए वो ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए इसको मोटा कर दिया गया है, यहाँ से रिड्यूस कर दिया है। क्योंकि आगे जो है दोस्तों किचन मिलेगा तो किचन का भी पानी, उसके बाद अगर रूम धोते हैं तो इसका भी पानी ड्रेन करने के लिए यहाँ पे पाइपलाइन का जो साइज़ है दोस्तों उसको मोटा करने की रिक्वायरमेंट थी, इसलिए यहाँ पे इसको चार इंच कर दिया गया है। अब ये जो है तीन इंच यहाँ से हो गया है और वो जो चार इंच वाला दिख रहा है ये Toilet वाला है। दोनों पाइपलाइन देखिए इस तरह से अब आगे निकल गया, आगे Bathroom वाला एरिया है। चलिए मैं दिखाता हूँ, वहाँ पे पॉइंट भी आपको बनाना मैं सिखाता हूँ, आप लोग वीडियो में बने रहिए, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। अब मैं आगे आपको सिखाऊंगा कि पॉइंट कैसे बनाते हैं, पाइपलाइन को दोस्तों ब्लॉकेज ना आए उसको कैसे टर्न करते हैं। अब देखिए यहाँ पे इस तरह से ये आ गया, ये देखिए चार इंच और तीन इंच का पाइप दोनों अब इस तरह से आगे जा रहा है। आगे ये वाला जो आप एरिया देख रहे हैं ना, ये जो वाल दिख रहा है ये Bathroom का ही वाल है, मास्टर Bathroom है। देखिए यहाँ पे ये इस तरह से अंदर आ रहा है, अब देखिए ये Bathroom वाला एरिया है और ये देखिए Toilet वाला जो ये पाइपलाइन है देखिए इस तरह से आया। और यहाँ पे दोस्तों देखिए एक वाई टी दिया मैं, वाई टी देखिए एक एल्बो देखिए यहाँ पे देखिए ये मैं पॉइंट बनाया, कमोड का पॉइंट है ये। उसके बाद ये वाला जो एक आउटलेट है ये चला गया दूसरे वाले Bathroom में, एक Bathroom ये हो गया और एक इसके जस्ट बगल में है, तो ये चला गया उस Bathroom में। और एक यहाँ पे दे दिया इस तरह से पॉइंट में, ये कमोड का पॉइंट है। उसके बाद ये देखिए ये ड्रेनेज वाला पाइपलाइन है। उसके बाद अब देखिए एक एल्बो दिया मैं तीन इंच का। उसके बाद अब इस तरह से आगे आ रहा है, ये देखिए यहाँ पे एक सॉकेट दिया गया है। सॉकेट पहले से ही बना हुआ था, नहीं होगा तो बना लेंगे। और आपको ये डायरेक्शन उल्टा नहीं रखना है पानी का, पानी का जो फ्लो है दोस्तों देखिए यहाँ से इधर आएगा, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, नहीं तो सॉल्वेंट Fitting है और अगर जॉइंट फेल हो जाता है तो फिर लीकेज आता है, इसलिए आपको ये डायरेक्शन का ध्यान रखना है, उल्टा नहीं रखना है। अब देखिए वाई टी में दोस्तों एक 45 दिया, 45 देखिए यहाँ पे चार बाई तीन का एक नहानी ट्रैप दिया। अब नीचे वाला जो आउटलेट है देखिए यहाँ पे इस तरह से एक एल्बो दिया मैं, एल्बो देखिए देखिए इस तरह से इधर लिया मैं, फिर यहाँ पे दिया दोस्तों मैं एक वाई टी, वाई टी देखिए देखिए यहाँ पे एक पॉइंट दिया मैं। उसके बाद फिर नीचे वाला जो है दोस्तों देखिए यहाँ पे इस तरह से आगे जा रहा है और यहाँ भी वाई दिया हूँ मैं, नीचे भी वाई है ऊपर भी वाई है। वाई देखिए इसको मैं इस तरह 45 देखिए बाहर निकाल दिया, बाहर वॉश बेसिन का पॉइंट है और ये भी दोस्तों वॉश बेसिन का ही है। देखिए यहाँ पे वॉश बेसिन का पॉइंट दिया गया है सी PVC pipe के जरिए, यहाँ पे वॉश बेसिन इंस्टॉल होगा। वॉश बेसिन का जो पानी होगा वो यहाँ से इसके रास्ते ड्रेन होगा और नहाने धोने का जो भी पानी गिरेगा वो इस ट्रैप में गिरेगा, यहाँ से ड्रेन होगा। और ये जो नीचे वाला वाई टी है इसको मैं दिया बाहर, वहाँ वॉश बेसिन का पॉइंट है। देख लीजिए किस तरह से ये काम किया जाता है, बिल्कुल सफाई से करना है। देखिए यहाँ पे टी का इस्तेमाल नहीं किया गया है, बिल्कुल सफाई से काम किया गया है। टी अगर आप ज़्यादा यूज करते हैं तो दोस्तों पानी बहने में दिक्कत होता है, इसलिए टी के जगह पे ये वाई ब्रांच टी को आप यूज करिए, काफ़ी अच्छा रहेगा। अब ये इस तरह से आगे निकल गया है। अब देखिए ये देखिए ये चार इंच वाला है, यहाँ पे कमोड का पॉइंट है। अब कमोड का पॉइंट मेजरमेंट मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो पीछे वाला दीवार दिखाई रहा है देखिए अभी प्लास्टर नहीं हुआ है, तो यहाँ से आप कम से कम दस इंच रखेंगे, ठीक है। ये देखिए इसको मैं अभी दस इंच पे रखा हूँ कम से कम। और ये साइड वाला जो दीवार है, ये देखिए साइड वाले दीवार से आप बाईस इंच रख दीजिए, मैक्सिमम चौबीस रखेंगे तो भी चलेगा। लेकिन अभी यहाँ पे देखिए काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, तो इसको सेंटर में रखना है। इसको देखिए इस वाले वाल से कम से कम बाईस और मैक्सिमम चौबीस इंच पर रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो ये कमोड का पॉइंट हो गया। अब ये आगे जा रहा है दूसरे वाले Toilet में, चलिए वहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखिए ये जो है दोस्तों दूसरा वाला Toilet है, उस Toilet का मैं आपको दिखाया हूँ। ये देखिए चार इंच का जो पाइप है देखिए यहाँ पे आया, एक सॉकेट दिया और देखिए एक 45 दिया गया है यहाँ पे, 45 देखिए एक एल्बो दिया और यहाँ पे देखिए कमोड का पॉइंट दिया गया है। साइड वाले दीवार से ये 22 इंच है और पीछे वाले दीवार से ये 10 इंच है। ये चार इंच वाला जो पाइप है इसका सेंटर, ये जो 10 इंच है दोस्तों ये मैक्सिमम है। इसको ज़्यादा आगे करेंगे तो जब कमोड लगेगा यहाँ पे प्लास्टर टाइल्स होने के बाद पीछे गैप आता है वो काफ़ी ज़्यादा गंदा दिखता है, इसलिए इसको 10 इंच रखिए। ये पीछे वाले दीवार से, साइड वाले दीवार से आप 22 और 24 इंच पे रख सकते हैं। तो ये हो गया ये Toilet वाला कमोड का पॉइंट। उसके बाद देखिए Bathroom का ये पानी ड्रेन करने के लिए यहाँ पे एक ट्रैप दिया गया है, जो पीछे वाले Bathroom से मैं दिखाया था आपको, वाई को नीचे फोल्ड करके इस तरह से यहाँ पे बनाया गया है। अब जो भी पानी होगा यहाँ पे गिरेगा, यहाँ से ड्रेन होके आगे चला जाएगा। उसके बाद दोस्तों देखिए जो मैं Bathroom से बोला था आपको कि यहाँ पे वॉश बेसिन का दिया गया है, देखिए यहाँ पे एक ट्रैप दिया गया है चार बाई तीन का। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे पॉइंट है हॉट और कोल्ड का। यहाँ पे वॉश बेसिन आएगा इस एरिया में, पानी यहाँ पे ड्रेन होगा, इसके रास्ते ये आगे चला जाएगा। दोस्तों ड्रेनेज पाइपलाइन और सीवर पाइपलाइन Fitting का video पूरा हुआ। उम्मीद करता हूँ जो भी एक्सप्लेन किया हूँ सब कुछ समझ में आया होगा। समझने में कहीं भी कोई भी कंफ्यूजन हुआ हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन टाइप करिए, उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा मैं। और साथ ही दोस्तों चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके बाद बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि मेरी आगे आने वाली सभी नई video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। दोस्तों आज की इस video में बस इतना ही, मैं फिर मिलूंगा किसी अगले video में एक नए टॉपिक के साथ।